हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with Ravi पर। दोस्तों आज के हम इस वीडियो में टॉप ट्वेंटी gk question इस वीडियो में सोल्व करने वाले हैं। ना कि सिर्फ हम दोस्तों क्वेश्चन का आंसर जानेंगे, बल्कि क्वेश्चन से रिलेटेड सभी अदर फैक्ट्स भी आपको बताए जाएंगे, जिससे क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो सके। फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चन उत्तराखंड के प्रीवियस एग्जाम में भी पूछे जा चुके हैं, तो आज की ये वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाली है, बस आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। तो पहला प्रश्न है कि महानदी का उद्गम स्थान क्या है? तो दोस्तों महानदी का उद्गम स्थान है सिहावा, जो कि फ्रेंड्स छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में स्थित है। फ्रेंड्स महानदी पर ही स्थित है भारत का सबसे लंबा बांध, ठीक है, हीराकुंड बांध, जो कि उड़ीसा में स्थित है। फ्रेंड्स महानदी की ही सहायक नदी है ब्राह्मणी, जिसे फ्रेंड्स उड़ीसा का शोक भी बोला जाता है। ठीक है फ्रेंड्स नागा पर्वत राजस्थान में स्थित है, जो हमारा अरावली पर्वतमाला है तो उसी में स्थित है नागा पर्वत, और यहीं से दोस्तों साबरमती नदी का भी उद्गम हुआ है। मुल्ताई से दोस्तों ताप्ती नदी का उद्गम हुआ है और अमरकंटक से दोस्तों नर्मदा नदी का उद्गम हुआ है। तो सभी फैक्ट्स आपको याद रखने इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, अगला प्रश्न रहेगा कि तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो फ्रेंड्स यह परियोजना स्थित है झेलम नदी पर। अगला प्रश्न रहेगा कि मूसी किसकी सहायक नदी है? और फ्रेंड्स मूसी से सर्वाधिक जो क्वेश्चन बनता है तो क्वेश्चन है कि हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है, जो कि कई एग्जामों में भी पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड्स जो हैदराबाद है तो वह मूसी नदी के किनारे स्थित है, जो कि फ्रेंड्स कृष्णा की सहायक नदी है। फ्रेंड्स कृष्णा की सहायक नदी भीमा भी है, ठीक है, तुंगभद्रा भी है, और फ्रेंड्स जो अमरावती है तो वह भी कृष्णा की सहायक नदी है। अगला प्रश्न रहेगा कि मुगल काल में किस बंदरगाह को मक्का कहा गया है? तो फ्रेंड्स मुगल काल में मक्का जो कहा गया है तो वह सूरत बंदरगाह को कहा गया है, जो कि गुजरात में स्थित है। फ्रेंड्स लोथल भी गुजरात में स्थित है, जो कि हड़प जो हड़प्पा सभ्यता थी उसका प्रसिद्ध बंदरगाह था। मुंबई बंदरगाह दोस्तों महाराष्ट्र में स्थित है और कोच्चि बंदरगाह केरल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि ब्राउन कोयला किसे कहा जाता है? तो दोस्तों ब्राउन कोयला कहा जाता है लिग्नाइट कोयले को, ठीक है, जिसे भूर भूरा कोयला भी कहते हैं। ठीक है, जो सबसे उच्च कोटि का कोयला होता है तो वह एंथ्रेसाइट होता है, जो कि सिर्फ भारत में दो परसेंट पाया जाता है, वह भी जम्मू कश्मीर में। ठीक है, जो जम्मू कश्मीर की टर्सरी चट्टानें होती हैं तो उनमें पाया जाता है एंथ्रेसाइट कोयला। बिटुमिनस दोस्तों, लिग्नाइट कोयला और पिट्स कोयला, तो यह चारों प्रकार होते हैं कोयले के। और जो पिट्स कोयला होता है दोस्तों तो यह सबसे निम्न कोटि का कोयला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि पृथक आपदा प्रबंधन मंत्रालय गठित करने वाला देश का पहला राज्य है। तो दोस्तों एक अलग आपदा प्रबंधन मंत्रालय गठित करने वाला देश का पहला राज्य है उत्तराखंड राज्य है। तो सही आंसर रहा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि मौसम की दशाएं वायुमंडल की किस परत में बदलती हैं। तो दोस्तों मौसम की दशाएं, ठीक है, जो बदलती हैं तो वह क्षोभ मंडल में बदलती हैं, जो कि पृथ्वी के सर्वाधिक नज़दीक है। फ्रेंड्स आपसे पूछा जाएगा कि किस मंडल में तापमान, ठीक है, एक सा बना रहता है या फिर समान रहता है, तो वह होता है हमारा समताप मंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि विश्व व्यापार संगठन निम्नलिखित में से किस संगठन का उत्तराधिकारी है। तो फ्रेंड्स जो विश्व व्यापार संगठन है जिसकी स्थापना की गई थी एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को, जिसका मुख्यालय है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। तो फ्रेंड्स ये जो कार्य करता है यह है जो इससे पहले एक था गैट, जिसकी स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ अड़तालीस में की गई थी, तो उसी के उत्तराधिकारी के रूप में कार्य करता है। तो याद रखना है कि general agreement on trade and tariff, ठीक है, जिसे बोलते हैं गैट, जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अड़तालीस में, तो इसके अधिकार में ही यह कार्य करता है। ठीक है, मतलब इसका नाम परिवर्तन क्या था, है सेम दोनों, और दोनों का मुख्यालय फ्रेंड्स वहां पर ही, मतलब जेनेवा में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि भरतपुर के जाट राज्य की स्थापना की गई थी। तो फ्रेंड्स भरतपुर के जाट राज्य की स्थापना की गई थी सूरजमल और बदन सिंह के द्वारा। तो सही आंसर रहा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न रहेगा कि भारत में श्वेत क्रांति के जन्मदाता माने जाते हैं। तो फ्रेंड्स श्वेत क्रांति के जन्मदाता माने जाते हैं बी कुरियन। ठीक है, तो सही आंसर रहा ऑप्शन बी। ठीक है, एम एस स्वामीनाथन को दोस्तों जो माना जाता है तो इन्हें भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है, और भारत में हरित क्रांति आई थी उन्नीस सौ सड़सठ छियासठ सड़सठ में। ठीक है, तो याद रखना है। और विश्व में जो माना जाता है तो वह दोस्तों नॉर्मन बोरलॉग को माना जाता है। किसका? हरित क्रांति का जनक। ठीक है फ्रेंड्स, जो बलवंत राय मेहता हैं तो बलवंत राय मेहता को दोस्तों पंचायती राज का जनक माना जाता है। तो याद रखना है कि बलवंत राय मेहता को दोस्तों पंचायती राज का जनक माना जाता है। एम एस स्वामीनाथन को फ्रेंड्स हरित क्रांति का जनक और बी कुरियन को दोस्तों श्वेत क्रांति का जनक माना जाता है। अगला प्रश्न रहेगा कि सिमलीपाल नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो दोस्तों सिमलीपाल नेशनल पार्क स्थित है उड़ीसा राज्य में। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य के सभापति का चुनाव किस निर्वाचक मंडल के द्वारा किया जाता है? तो फ्रेंड्स जो सभापति होता है राज्यसभा का, मतलब उपराष्ट्रपति, तो इसका जो चुनाव होता है तो इसके चुनाव में संसद के समस्त सदस्य भाग लेते हैं, मतलब जो निर्वाचित होते हैं और जो मनोनीत होते हैं तो दोनों सदस्य भाग लेते हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन बनता है राष्ट्रपति से कि राष्ट्रपति के चुनाव में कौन भाग लेता है? तो दोस्तों राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेता है संसद के निर्वाचित सदस्य और विधानसभा के सदस्य। तो याद रखना है दोनों में डिफरेंस है। जो राज्यसभा का सभापति सभापति होता है उपराष्ट्रपति, तो इसके चुनाव में भाग लेते हैं सिर्फ सिर्फ नहीं, ठीक है, सभी सदस्य संसद के। और जो राज्य राष्ट्रपति होता है तो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं जो सिर्फ चुने हुए सदस्य होते हैं। ठीक है, तो याद रखना है। अगला प्रश्न होगा दोस्तों कि भारत सरकार ने किसानों के लिए राष्ट्रीय नीति को किसानों के लिए राष्ट्रीय नीति को मंजूरी कब दी थी? तो फ्रेंड्स यह मंजूरी दी गई थी दो हज़ार पाँच में। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय आलू संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों केंद्रीय आलू संस्थान स्थित है शिमला, हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है पच्चीस जनवरी को, क्योंकि दोस्तों पच्चीस जनवरी को उन्नीस सौ पचास में निर्वाचक आयोग की स्थापना की गई थी, मतलब चुनाव आयोग की स्थापना की गई थी पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो इसी कारण पच्चीस जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य के नीति निदेशक तत्व का उद्देश्य है। तो सीधा सा उद्देश्य है कि लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। ठीक है, तो याद रखना है कि लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना जो उद्देश्य है तो यह राज्य के नीति निदेशक तत्वों का है। फ्रेंड्स आपसे पूछा जाएगा कि राज्य के नीति निदेशक तत्व किस भाग में आते हैं, तो यह संविधान के भाग चार के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय पंचायत राज दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों यह मनाया जाता है चौबीस अप्रैल को, क्योंकि फ्रेंड्स जो राष्ट्रीय पंचायत मतलब पंचायत अधिनियम को जो संवैधानिक दर्जा दिया गया था तो वह चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को दिया गया था। ठीक है, तो याद रखना है, सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। ठीक है, और फ्रेंड्स अप्रैल माह में देखिए सोलह अप्रैल को क्या होता है, राष्ट्रीय रेल दिवस मनाया जाता है। अट्ठारह अप्रैल को दोस्तों विश्व धरोहर दिवस मनाया जाता है। ठीक है, ये सभी क्वेश्चन बनते हैं अप्रैल माह में। और फ्रेंड्स आता है चौदह अप्रैल, जिसमें बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का जन्म दिवस होता है और इसी दिन ज्ञान दिवस के रूप में भी मनाते हैं। ठीक है, चौदह नवंबर की बात करें तो बाल दिवस मनाते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। और पंद्रह अगस्त को आपको पता ही है। अगला प्रश्न आएगा कि संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई? तो दोस्तों संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में। तो सही आंसर रहा ऑप्शन ए। और इसी में दोस्तों जब जो संविधान सभा थी संविधान सभा थी तो इसका कोई अध्यक्ष नहीं था, तो एक टेम्परेरी अध्यक्ष चुने जाते हैं, अस्थायी अध्यक्ष, जिसे जिनका नाम है सच्चिदानंद सिन्हा, जो कि संविधान सभा के सभी सदस्यों में सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे। तो उन्हें जो चुना गया था तो वह नौ दिसंबर को ही चुना गया था। और फ्रेंड्स फिर होती है अगली मीटिंग ग्यारह दिसंबर को, तो इसमें स्थायी अध्यक्ष चुने जाते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, तो याद रखना है। और फ्रेंड्स फिर होता है तेरह को, मतलब तेरह दिसंबर को, तो तेरह दिसंबर को दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तावना का प्रस्ताव पारित किया गया था, ठीक है, तो याद रखना है। अगला प्रश्न हो जाएगा हमारा ओपेक। तो दोस्तों ओपेक का मुख्यालय बताना है आपको कि ओपेक का मुख्यालय कहाँ स्थित है। ओपेक की स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ साठ में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है, जो कि वियना में इसका मुख्यालय स्थित है। और फ्रेंड्स इसकी जो स्थापना की गई थी तो वह बगदाद में की गई थी। देखिए मुख्यालय स्थित है वियना में, जो ऑस्ट्रिया की राजधानी है। और फ्रेंड्स इसका जो मुख्यालय मतलब जो इसकी स्थापना की गई थी तो वह की गई थी दोस्तों बगदाद में। कब? उन्नीस सौ साठ में। ओपेक की फुल फॉर्म की बात करें तो ऑर्गेनाइजेशन पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज, ठीक है, तो याद रखना है कि organisation petroleum export exporting countries, तो यह फुल फॉर्म है ओपेक की, ठीक है, जो कि फ्रेंड्स जो पेट्रोलियम वाले देश हैं, चौदह देश हैं वर्तमान में, तो इनका एक संघ है। अगला प्रश्न हो जाएगा बीसवां कि लद्दाख के प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। तो दोस्तों लद्दाख के प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर थे डॉक्टर राधा कृष्ण माथुर, ठीक है, तो याद यह रखना है, हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, और वर्तमान में भी यही हैं। देखिए इक्कीसवां क्वेश्चन है दोस्तों कि सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है, जो कि हमारा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन हमेशा आपका होमवर्क होता है, ठीक है, तो कमेंट करके बताएं कि सीमांत गांधी किसे बोला जाता है, ठीक है। और फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वैसे तो, साथ में आपको बताना है कमेंट करके कि आज का सेशन कैसा रहा। उम्मीद करता हूँ सारे क्वेश्चन दोस्तों आपको इंपॉर्टेंट लगे होंगे, क्योंकि एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। और हाँ, आपने अगर आप अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, और आप चैनल पर पहली बार हैं दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो bye bye, thank you so much.